सब्सक्राइब कीजिए एहन्दी उर्दू चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को हमारे टेक वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों ये हिंदी उर्दू चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आपके Android डिवाइस में गूगल एसिस्टेंट से जबी आप स्क्रिंशॉट ले रहा है तो दोस्तों वह स्क्रिंशॉट जो है कैप्चर न स्क्रिंशॉट कप्चर जो है आप एजली वाच कर सकते हैं तो अगर आपके पास गूगल एसिस्टेंट स्क्रिंशॉट फीचर वर्कू ने करना है तो ये वीडियो वाच कीजिए तो सबसे पहले मैं आपको इन शॉर्ड में बदा देता हूं तो गूगल एसिस्टेंट इ इनेबल करते हैं दूगल एसिस्टेंट को ओपन कीजिए और आपकी प्रोफाल एकन पर क्लिक कीजिए सेटिंग्स को ओपन कीजिए सेटिंग्स में दोस्तों आपको जाना है एसिस्टेंड में नीचे स्कॉल करना है और यहां पर आपको जाना है फोन में फोन में जानेक इसके बाद जो आप इसली स्क्रीन शॉट को क्याप्चर कर सकते हैं तो अगर यह फीचर इनेबल करने के बाद भी अगर आपके पास गूगल एसिस्टेंड स्क्रीन शॉट करना, तो आपको सिंबल से फांड करना एंश्सट एंड वाला जो आप्शिन है यह वाला जो फीचर है फांड करना और इसको ओपन कर लेना यहां से आपको इनेबल करना है use text from screen यह दोनों option को आपको enable करना है उसके बाद जो है आपका problem 100% solve हो जाएगा अगर आप google assistant की setting में enable करेंगे तो screenshot capture नहीं होगा यहां से भी आकर आपको जो दोस्तों यह दोनों options को enable कर लेना है इसके बाद जो अगर आप problem face कर रहा है वैसे तो आप problem नहीं face करेंगे अगर face कर रहा है in case तो face से आपको phone settings में जाएए apps and notifications में जाएए all apps में जाएए और यहां से जो दोस्तों आपके पास जितने भी apps installed है वो शो करेगा और google को find out कीजिए उसको open कीजिए storage में जाएए clear catches and clear storage पे जो है दोस्तों क्लिक कीजिए इसका catches और storage एप का clear कीजिए उसके बाद एक मरताब आपका device जरी start कीजिए अगर आपने गूगल एप गूगल एसिस्टेंट को अपडेट नहीं किया तो बस दोस्तों जादा कुछ है नहीं इस वीडियो में बताने के लिए वीडियो पसंद आ गई हो तो दोस्तों लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि इसी तरह के amazing interesting daily videos हम आपके लिए लेका आता रहते हैं मिलते हैं दोस्तों नेक्ट वीडियो में ठान कियो